दुमका के केंद्रे कारगार में बंद कैदी अंदर से ही अपना अप्राधिक सामराज्य खड़ा कर रही हैं और इसकी भनक ना तो वहां मौजूद जेलर को है और ना ही समय समय पर छापे मारी करने वाली टीम को है जिस टीम में खुद उपायोग से लेकर एसपी तक मौजूद रहते हैं यहां तक कि ये अधिकारी चौपिवारी के बाद जेल को क्लीन चिट तक देते रहते हैं जबकि जेल के अंदर सीसी टीवी से लेकर तमाम अत्यधुनिक सिस्टम मौजूद है बावजूद इसके जेल के अंदर से अपराधी अपना सामराजी खड़ा कर रही हैं इस बात का पता उस वक्त चला जब खूफिया विभाग ने इसकी जानकारी राज्जी के वरिय पुलीस अधिकारीं को दी जो इसके बाद इस पी समेथ तमाम अधिकारी इस मामले की तहकीकात कर अपराधियों को सजा दिलाने के बाद कह रहे हैं हम को भी पेपर के माध्यम से और पत्रकार लोग माध्यम से ये सूचना मिल रहा है कि बाहर रंगारी का मैटर सामने आया हुआ है तो हमने जेल सुपर्णेंट साब को पत्र लिखा है और कल डिपियो सदर जाके वहां पर छापामारी भी किये हैं हम ये जैसी आपको भी पता है छापामारी करने के पश्चा जो हमको कुछ ने मिलता है बट हम टेकनिकल जो डीटेल्स है हमारे पास जो टेकनिकल टेकनोलोजी का यूसेज करके ने सभी कॉल्डम हिकाला है और कौन-कौन किस-किस से कहां-कहां बात किया है ये सभी जो है डीटेल्ड जो है स्टडी किया जा रहा है बहुत जल्दी जो है कौन उनको मोगाल फोन प् तब रहता है उसी दुमका केंद्री कारा से बंद अपराधी बाहर धारखंड के भील शेत्रों में ठीका मैनेज करते हैं जवसाईयों से रंगदारी वसुद करते हैं दुमका जिला के सामानी आला अधिकारी और पुलिस के आला अधिकारी को यह भार दिया गया है कि वे समय स अधिकारा को क्लीन चीट दे दिया जाता है कि यहां से कुछ नहीं हो रहा है बताव जिसके इतने बड़े क्रांज का खुलासा कुद्या विभाधी दिया कि यहां से पंद अपराधी जमसेथ भनपात जैसे सहरों में ठीका मैनेज करते हैं जब साईयों से रंगदारी कि पुलिस जेल प्रसासन पर कोई कड़ी कारवाई कर चकता है इसमें किनकिन की मिली सहभागिता है इसको उजागर कर दोस्रियों को पूट से सजा दिलवा पाता है या फिर सब वैसे ही मैनेज हो जाता है जैसे कि अभी तुमका केंद्री कारा के अंदर से बंद कहदी बाह कर दो